मैं फ़िलहाल खड़ा हूँ देखें Sector 14 की market में, शहर है Sonipat, राज्य हो गया हरियाणा, ठीक है। तो मेरी ससुराल है यहाँ पे, तो मैं जस्ट आया हुआ था, तो मैं एक्चुअली थोड़ी देर पहले ही यहाँ पे ना जस्ट डीडी बेकरी है, वहाँ मैं बेकरी पे कुछ खा पी रहा था, फिर मैंने सोचा चले जाते हुए यहाँ पे मेरी नज़र पड़ गई bodyflex Gym पे। ये कैनरा बैंक जो है ये नीचे है, उसके फर्स्ट फ्लोर पे आप ये देख सकते हैं, this is the Bodyflex Gym. इनके ओनर हैं Monu Dahiya साहब और Ashish Dahiya साहब, ये दोनों थे। मैं नाम याद करने की कोशिश कर रहा था, यही नाम थे उनके। तो आए अंदर की तरफ आपको लेके चलते हैं और दिखाते हैं ये खूबसूरत जिम किस प्रकार है। मेरे को याद है पाँच छः महीने पहले मैं इसी market से गुजर रहा था, तो यहाँ एक फेमस एक अमेरिका का यूट्यूबर है प्लस बॉडी बिल्डर है, गुरुमान, गुरुमान यस याद आ गया, गुरुमान, उसकी फ़ोटो लगी हुई थी। तब मेरा दिल था कि यार यहाँ आऊँगा, बट बस वो किस्मत होती है। अच्छा ये है वो Ashish Dahiya साहब। तो चलें, अच्छा सबसे पहले फ़ीस स्ट्रक्चर देख लें। वन मंथ का टू थाउजेंड है, तीन महीने के पाँच हज़ार हैं, छः महीने के आठ हज़ार हैं, एक साल के बारह हज़ार हैं, ठीक है। और फीस रिफंडेबल नहीं है, वो एडजस्ट हो जाएगी। फ्री ट्रायल सेशन कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये सबसे पहले आप देख लें, ये बाइक्स हो गई, ये आपका एरोबिक्स में आ गया। पहले मैं आपको ना सोच रहा हूँ एक बार पूरा हल्का सा एक वाइड व्यू दे दूँ पूरा, ताकि आपको आइडिया सा हो जाए कि अच्छा जिम यहाँ से शुरू हो के यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, ये सब डिफरेंट सॉर्ट ऑफ एक्टिविटीज़ हो रही हैं यहाँ पे, और ये सब चीज़ों में हम एंगेज होके मौज मस्ती कर सकते हैं। मौज मस्ती इन द सेंस ये भी मौज मस्ती तो है, एक्सरसाइज करना भी तो एक फ़न ही है, ये कोई टाइम पास थोड़ी है। चलें अब मैं आपको इंडिविजुअल सेक्शन दिखा देता हूँ इक्विपमेंट्स का। ये अब इनके नाम तो देखिए मुझे नहीं पता, बट ये एरोबिक्स होती है। मुझे जिम छोड़े हुए दस बारह साल हो गए, आजकल नई नई मशीनें हैं। ये इलिप्टिकल हो गई, ये आपको पता ही होगा। ये बेसिकली आप जिम शायद अपने शहर में ढूंढ रहे होंगे, खोज रहे होंगे, इसलिए ये वीडियो आप तक पहुंच गया है, या मेरी खूबसूरत आवाज़ के <laughs> का जादू आप पे छा गया और आप मेरे चैनल पे आ गए हैं। वो वहाँ पे ट्रेडमिल था, ठीक है। ये बैठ के होता है जो अपना शोल्डर्स वगैरह के लिए होता है। सॉरी इतनी टेक्निकलिटीज़ मुझे नहीं मालूम है, मैं तो खुद अभी इक्विपमेंट्स के बारे में जानकारी बोलने के लिए वीडियो में मैंने ओनर साहब को पकड़ा, जो आशीष मलिक जी थे। मैंने उनसे कहा भाई साहब मुझे ना थोड़ा सा ब्रीफ कर दें आप, तो कहते हैं ऐसा ऐसा है, ऐसा ऐसा है, ऐसा ऐसा। मैंने कहा ठीक है जी। ये आपका हाइपर एक्सटेंशन का हो गया, लेट के जो है आप जो बैक के लिए होता है, लोअर बैक्स वगैरह के लिए, ठीक है। और ये पता नहीं अब किस चीज़ का है, भूल गया मैं, भूल गया, भूल गया, सॉरी। ये रोइंग हो गया जो लोअर बैक के लिए होता है, जो बेसिकली बोटिंग सॉर्ट ऑफ होती है, विच इज़ वेरी गुड। और ये सामने ये इस तरीके से ये बैठ के हो गया, ये बटरफ्लाई सॉर्ट ऑफ होता है, शोल्डर्स के लिए हो गया आपका, डेल्टॉइड्स बोलते हैं। तो ये भी डिफरेंट सॉर्ट ऑफ इक्विपमेंट्स हैं यहाँ पे। इक्विपमेंट्स बहुत सही हैं, गाने वाने बज रहे थे, एसी वीसी भी लगे हुए हैं मेरे ख्याल में। अब ये तो कंट्रोवर्शियल होता है कि एसी जिम में होने चाहिए नहीं होने चाहिए, इसका तो मुझे भी सही जवाब नहीं पता। ये लेग्स की मशीन होगी, वो सामने मेडिसिन बॉल रखी हुई है, वहाँ एंड में डंबल्स रखे हुए हैं। वो ओनर साहब बता रहे थे ढाई किलो से लेके पचास किलो तक का डंबल वेट्स इनके पास है। मैंने कहा सही है। तो ये मेडिसिन बॉल तो मुझे पता है, उसके साइड वाले दो तीन इक्विपमेंट्स थे वो मुझे नहीं पता। ये पुलअप्स के लिए भी हो जाएगा, ये खड़े होकर आप ट्राइसेप्स की एक्सरसाइजेस कर लें इस पर। और मेरे से तो खैर सौ गुना ज़्यादा आपको पता होगा, मेरे को तो छोड़े हुए ज़माने हो गए यार, दो हज़ार आठ में करता था मैं, कितने साल हो गए, चौदह पंद्रह सोलह, सोलह साल हो गए पाजी। ये ऑब्लिक्स वगैरह के लिए हो गया आपका, फैट बर्निंग के लिए, पेट वगैरह की जो चर्बी होती है उसको घटाने के लिए, ठीक है। ये इस पर आप उल्टे लेट के डंबल प्रेस कर ले, मतलब डिफरेंट सॉर्ट ऑफ ऑप्शंस होते हैं। ये पीछे क्या क्या बोलते हैं पता नहीं इसको, ई कर्ल बार, अलग अलग किस्म के बार्स नाम हुआ करते थे। जब जाया करता था जिम तब सब पता हुआ करता था। ये डंबल्स हो गए यहाँ पे। तो मेरे ख्याल में मैं तो 25 किलो उठा पाता था मैक्स, उस टाइम की बात है तब। तो ये यहाँ पे बेंचेस हो गए, इन पे बैठ के आप आराम से बाइसेप्स की चाहे एक्सरसाइज कर लें, चाहे फ्लैट बेंच पे आप बेंच प्रेस कर लें। तो और ज़्यादा क्राउड भी नहीं था। सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी, ये आपका बैठ के ना ये कर्ल बार से आप अपने बाइसेप्स के लिए इस बेंच पे आप बैठ के कर सकते हैं। ये आपका डिक्लाइंड बेंच प्रेस हो गया। तो बाकी नीट एंड क्लीन था, साफ़ सफाई थी, गाने वाने बज रहे थे मोटिवेशन के लिए, जोश के लिए गाने तो बहुत ज़रूरी है जिम में, ठीक है। ये इंक्लाइंड बेंच प्रेस हो गया, वेट्स वगैरह रखे हुए हैं। तो ये सीन है यहाँ पे। और वो सामने भी वहाँ पे कुछ लोग एक्सरसाइज कर रहे थे, कुछ डूबे हुए थे बिल्कुल जोशीले होके एक्सरसाइज में, कुछ गप्पे शप्पे मार रहे थे, कुछ टाइम पास कर रहे थे, बट कोई भी बंदा फ़ोन लेके नहीं दिखा मुझे। मैं सोचता था यार कुछ बंदे फ़ोन पे फ़ोटो भी खींचते रहते होंगे, अपनी वीडियो बनाते होंगे, रील बनाते होंगे आमतौर पे। पता नहीं इंस्टा पे देखा है, मुझे नहीं पता क्या हकीकत है, क्योंकि मैं आता ही नहीं ना अब जिम्स में इतना, तो मुझे पता ही नहीं क्या सच्चाई है। ये भाई साहब थे, ये एक्सरसाइज करने लगे थे, मैं सोचा थोड़ा सा इनको शूट कर लूँ, फिर वो रुक गए, तो मैंने बोला चले कोई नहीं। ये बैठ के लेग्स की एक्सरसाइज होती है, ये तो मैं किया करता था। आजकल इक्विपमेंट बहुत एडवांस हो गया, मैं पंद्रह सोलह साल पहले करता था तब देसी चीज़ें होती थी। ये एक अंकल जी थे, इनकी अच्छी बॉडी थी, थोड़ा सा इनका पेट थोड़ा सा मुझे ऐसा लगा शायद निकला हुआ है, शायद ऑफ सीजन होगा इनका, सॉरी अगर आप सुन रहे हैं मेरी बात तो सॉरी सर, बट आपकी बेहतरीन बॉडी है, खूबसूरत बॉडी है आपकी। तो मैंने इनसे इजाज़त मांगी थोड़ा सा वीडियो शूट कर लूँ, मुस्कुराते हुए कहते कर लें जी। ये भी एक छोटा भाई है समझ लें, मेरे से तो खैर उम्र में छोटा ही होगा, ये भी अच्छे से कर रहा था। मैंने सबसे इजाज़त मांग के ही शूट किया। मैंने एक मैडम और थी, फिर मैं उनके पास नहीं गया, मेरे को लगा यार पता नहीं कहीं वो क्या समझे, तो मैंने बोला ना उनको रहने दो। ये भी सर एक्सरसाइज कर रहे थे, इनसे इजाज़त मांगी मैंने, सब लगे हुए थे एकदम पूरे फॉर्म में, देख के समझ में आता है, बंदे को देख के समझ में आता है कि भाई साहब कौन किस मूड से जोश में लगा हुआ है या कौन टाइम पास कर रहा है, सब समझ में आता है। ये भाई साहब भी लगे हुए हैं धीरे धीरे, स्लो एंड स्टेडी। स्लो का तो मज़ा ही अलग है बॉडी बिल्डिंग में, तो स्लो स्लो आप करें, दैट्स वेरी नाइस. मेरे को याद है मेरे कोच हुआ करते थे राहुल चिब भैया हुआ करते, भैया बोलते थे हम तो उनको प्यार से। तो ये बंदा भी लगा हुआ है। ये मेरे ख्याल में किस चीज़ की है पता नहीं, ये पता ही नहीं यार, आपको पता हो तो बताइएगा ये किस बॉडी पार्ट की एक्सरसाइज है। शायद शोल्डर लग रहा है मेरे को, शोल्डर एक कंपाउंड एक्सरसाइज हो जाती होंगी ये, दो तीन पार्ट्स की मिक्स है, shoulders and triceps and all. ये तो होती थी पता नहीं यार सब, ये चेस्ट की होती है, ये अपर चेस्ट की होती है शायद, अपर चेस्ट की होती है। ये मैं भी किया करता था पहले, टाइम हो गया ना अब चीज़ें भूल जाते हैं अब। <laughs> तो ये कुछ लोगों को मैंने कवर किया था जिनकी मुझे जो मुझे ठीक लगे, बाकी तो सब फिर मेरे जैसे आम आदमी थे, तो मैंने बोला यार उनको तो क्या कवर करना है, with no disrespect to anybody, आप सब बहुत खूबसूरत इंसान हैं, बहुत मज़े से एक्सरसाइज कर रहे थे। ये बंदा सामने वाला ये बड़ा अच्छा पॉजिटिव लग रहा था मेरे को, ये मेरे चैनल का नाम पूछ रहा था। Thank you for your valuable time.